स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Class 9th की हिंदी क्षितिज की जो बुक है उसका Chapter 6 है, जिसका नाम है प्रेमचंद के फटे जूते और इसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई। तो इस चैप्टर के हमने 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न उत्तर लिए हैं जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये प्रश्न आपको ज़रूर याद होने चाहिए इस चैप्टर से। तो चलिए क्या वो इंपॉर्टेंट प्रश्न है आइए जानते हैं। तो देखिए, जैसा कि चैप्टर का नाम है प्रेमचंद के फटे जूते, तो ये हरिशंकर परसाई जी के द्वारा प्रेमचंद की जीवनी के आधार पर लिखा गया है। ठीक है, तो इस चैप्टर में जो सबसे पहला हमारा प्रश्न उठता है, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, वो ये है कि पाठ में टीले शब्द का प्रयोग किन संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया है। यानी कि आपका ये चैप्टर है प्रेमचंद के फटे जूते, इस चैप्टर में जो टीले शब्द है वो किस ओर इंगित करता है, क्या इशारा करता है। तो देखिए इसका आंसर है, टीला शब्द राह में आने वाली बाधा का प्रतीक है। यानी ये जो टीला शब्द है ये राह में जो बाधाएं आती हैं, हमारे लक्ष्य में, हमारे रास्ते में जो बाधाएं आती हैं उसका प्रतीक है। जिस तरह चलते चलते रास्ते में टीला आ जाने पर व्यक्ति को उसे पार करने के लिए विशेष परिश्रम करते ही करते हुए सावधानी से आगे बढ़ना पड़ता है। यानी कि जब आप रास्ते में चलते हैं तो कोई बड़ा सा पत्थर आ जाता है तो आपको परिश्रम करके उसके साइड से या, या उसके ऊपर से निकलना पड़ता है। तो उसी प्रकार से आज की हम, अगर हम अपने लक्ष्य की बात करें तो सामाजिक विषमताएं, छुआछूत, गरीबी, निरक्षरता, अंधविश्वास आदि मनुष्य की उन्नति में एक टीले के नामक यानी कि एक बाधक बन चुकी हैं। इन्हीं बुराइयों के संदर्भ में टीले शब्द का प्रयोग हुआ है। तो I hope आप समझ गए होंगे टीले शब्द का उपयोग क्यों हुआ है, किस ओर इशारा करता है। प्रश्न नंबर 2 आता है हमारा इम्पोर्टेंट, लेखक की दृष्टि से, लेखक की दृष्टि से प्रेमचंद के जूते पर क्यों अटकी, प्रेमचंद के चेहरे पर कैसी मुस्कान थी और क्यों। यानी कि जो लेखक था उसकी दृष्टि प्रेमचंद के जूते पर ही क्यों आके अटकी, ये प्रश्न है। पहले तो देखिए, लेखक ने देखा कि प्रेमचंद ने जिस जूते को पहनकर फोटो खिंचवाया है उसमें बड़ा सा छेद हो गया है, इसमें से प्रेमचंद की अंगुली बाहर निकल आई है। प्रेमचंद ने इस फटे जूते को ढकने का प्रयास भी नहीं किया। यानी कि लेखक देखते हैं कि प्रेमचंद जब फोटो खिंचवाने गए तो उन्होंने अपनी जो फोटो थी वो उसी जूते में खिंचवाई जो कि बहुत, जिसके अंदर एक बहुत बड़ा सा छेद था, जिससे उनकी पैर की उंगली बाहर तक निकल रही थी, लेकिन प्रेमचंद ने एक बार भी उसे ढकने का प्रयास नहीं किया। ठीक है, फिर इसी में दूसरा प्रश्न बनता है कि प्रेमचंद के चेहरे पर कैसी मुस्कान थी और क्यों। तो प्रेमचंद के चेहरे पर एक अधूरी मुस्कान थी, एक अधूरी मुस्कान यानी कि कुछ ना कुछ कमी थी।
इसका कारण यह था कि प्रेमचंद महान साहित्यकार होकर भी अभावग्रस्त जिंदगी जी रहे थे। यानी कि प्रेमचंद जी तो जो थे वो एक बहुत बड़े महान साहित्यकार तो थे, लेकिन उनकी जो आर्थिक स्थिति थी वो काफ़ी कमज़ोर थी। अभावों से उनकी मुस्कान खो सी गई थी। फोटोग्राफर के कहने पर भी वे ठीक से जल्दी से मुस्कुरा ना पाए और मुस्कान अधूरी रह गई। यानी जब फ़ोटो खिंचवाने गए तो फोटोग्राफर ने बोला प्रेमचंद जी थोड़ा सा मुस्काइए, तो वो मुस्का भी नहीं पाए, ठीक है, इसलिए वो जो उनकी मुस्कान थी वो अधूरी सी लग रही थी। तो लेखक की दृष्टि प्रेमचंद के जूते पर क्यों पड़ी और फोटो खिंचवाते टाइम उनकी जो चेहरे पे मुस्कान थी वो अधूरी थी, इसका आंसर आपको पता चल गया होगा। ठीक है, बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न ये है, जूता टोपी की नहीं, जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा, अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूता, एक जूते पर पच्चीसियों टोपी न्यौछावर है। यानी कि इस, ये जो एक कथन कहा गया है कि जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर पच्चीस सौ टोपियाँ न्यौछावर हैं, इस कथन का क्या आशय है? देखिए, जीवन में यह विडंबना है कि जिसका स्थान पाँव में है अर्थात नीचे है उसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है, जिसका स्थान ऊंचा है जो सिर पर बिठाने योग्य है उसे कम सम्मान मिलता है। आजकल तो जूतों का जूतों का अर्थात धनवानों का मान सम्मान और भी अधिक बढ़ गया है। एक धनवान तो पच्चीसियों गुड़ी लोग न्यौछावर होते हैं, गुड़ी लोग भी धनवानों की जी हुजूरी करते नजर आते हैं। यानी कि आज के देखिए पहले क्या होता था कि जूता जो है वो एक तो हम पैर में पहनते हैं जो कि बहुत पैसे वाला होता है, लेकिन वहीं टोपी जो कि हमारे सर पे रहती है वो होती है कम पैसे वाली। तो यही ये जो हरिशंकर परसाई जी जो हैं इस कथन के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि आजकल के जो धनी लोग हैं उन्हें हमने अपने सर पे बिठा रखा है और जो गुड़ी जो आ, मतलब पढ़े लिखे लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, उन्हें हमने पैरों के नीचे दबा रखा है। ठीक है, ये है इस कथन का मतलब। तो I hope question number three जो है आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में है कि आपकी दृष्टि से आपकी दृष्टि से वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में आज क्या परिवर्तन आया है। यानी कि आप क्या सोचते हैं कि अभी के टाइम पे जो लोगों की वेशभूषा है उसमें क्या परिवर्तन आया है। देखिए, वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में बहुत बदलाव आ गया है। लोग वेशभूषा को सामाजिक प्रतिष्ठा का सूचक मानते हैं, यानी कि समाज में अगर वेशभूषा अच्छी है तो उसे अधिक सम्मान दिया जाता है। लोग उस व्यक्ति को ज़्यादा मान सम्मान और आदर देने लगते हैं जिसकी वेशभूषा अच्छी होती है। वेशभूषा से ही व्यक्ति का दूसरों पर पहला पड़ता है, यानी जो वेशभूषा है वही मतलब जो वेशभूषा होती है उसकी वजह से ही दूसरे उसका सम्मान करते हैं और उसका असर भी उन पर पड़ता है। हमारे विचारों का प्रभाव तो बाद में पड़ता है, यानी कि जो अच्छे जो अच्छे कपड़े वगैरह पहनते हैं, जिनकी वेशभूषा आती है अच्छी होती है, उनका प्रभाव दूसरे लोगों पर अधिक पड़ता है, जबकि जो पढ़े लिखे होते हैं उनका जो विचारों का प्रभाव वो उतना नहीं पड़ता।
आज किसी भी अच्छी सी पार्टी में कोई धोती कुर्ता पहनकर जाए तो उसे पिछड़ा समझ समझा जाता है। यानी कि आजकल की शादी में या पार्टी में या किसी फंक्शन में कोई सफ़ेद धोती, मतलब किसी भी टाइप का धोती कुर्ता पहन के जाए, बेशक से महंगा हो, लेकिन वो कहते हैं ये तो बहुत पिछड़ा हुआ है, ये तो एकदम अनपढ़ है। इसी प्रकार कार्यालयों के कर्मचारी गढ़ हमारी, यानी कि इसी प्रकार से जो कार्यालयों के कर्मचारी होते हैं, मतलब कि कर्मचारी जो लोग होते हैं, वे हमारी वेशभूषा के अनुरूप ही व्यवहार करते हैं। अगर हम अच्छे कपड़े पहन के जाते हैं तो हमारा आदर करते हैं, नॉर्मल कपड़े पहन के जाते हैं तो हमें ऐसे कहते हैं बैठो अभी साहब ये है, टाइम लगेगा, ऐसे वैसे, मतलब अलग अलग टाइप का व्यवहार करते हैं। यही कारण है कि लोग विशेषकर युवाओं में आधुनिक बनने की होड़ लग गई, यानी कि जो हमारे युवा हैं वो इस होड़ में लगे हैं कि मैं अच्छा हूँ, मेरा मेरी प्रतिष्ठा होनी चाहिए, मेरा मान सम्मान होना चाहिए, मेरे पास अच्छे कपड़े, मेरे पास इतना पैसा है, ये है ऐसे, ठीक है। तो ये था कि मेरी दृष्टि से, यानी कि इस चैप्टर के माध्यम से आज के जो लोग हैं उनकी वेशभूषा के प्रति सोच में क्या परिवर्तन आया, वो वाला प्रश्न। बात करते हैं इस चैप्टर के पांचवें प्रश्न की। पांचवा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट भी है, इसके बाद एक इंपॉर्टेंट प्रश्न रह जाएगा आपका। तो देखिए पांचवा प्रश्न है, लेखक ने प्रेमचंद को जनता के लेखक कहकर उनकी किस विशेषता को बताना चाहा। यानी कि लेखक ने कहा है कि प्रेमचंद को जनता का लेखक कहा जाता है। ऐसा कह के हरिशंकर परसाई जी ने प्रेमचंद को, प्रेमचंद की किस विशेषता की ओर संकेत किया। देखिए उत्तर है, प्रेमचंद अपने युग के महान कलाकार और उपन्यासकार थे। यानी प्रेमचंद जी थे जो हैं, जो थे वो अपने समय के महान कथाकार भी थे और उपन्यासकार भी थे, यानी कथा भी कहते थे और उपन्यास भी लिखते थे, साहित्य भी लिखते थे। उनकी आर्थिक स्थिति ना, उनकी जो आर्थिक स्थिति थी वो अच्छी ना होने से उन्हें खुद गरीबी एवं दुख का उन्हें एक तो देखिए उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, जिसकी वजह से उन्होंने गरीबी को, दुख को बहुत ही निकट से देखा था, इसीलिए वे अपने उपन्यासों में, अपने कथाओं में गरीबी का जरूर वर्णन करते हैं। इसके अलावा प्रेमचंद पराधीन भारत में भारतीय किसानों और मजदूरों के प्रति अंग्रेजों द्वारा किए गए अत्याचार को देखा था। यानी कि प्रेमचंद ने अपने समय में उस समय के जो किसान, अंग्रेजों के द्वारा भारतीय नागरिकों पे, भारतीय किसानों पे, मजदूरों पे जो अत्याचार किया गया था, उन्होंने इसको कथा के माध्यम से, उपन्यासों के माध्यम से, साहित्यों के माध्यम से जनता के सामने उभारा है और उन्होंने इसे अच्छे से निकट से देखा भी है। वे समाज में व्याप्त रूढ़ियों, कुरीतियों और धार्मिक बुराइयों में फंसे लोगों को देख रहे थे। यानी कि उस समय की जो सामाजिक रूढ़ियाँ थी, कुरीतियाँ थी, धार्मिक लोग थे, सांप्रदायिकता किस तरह से हो रही थी, वो उन्होंने देखा है और लोगों को बताने की कोशिश की है। इन्हीं बातों को उन्होंने अपनी कृतियों का विषय बनाया। पूस की रात, पूस की रात में हल्कू की समस्या, गोदान में होरी की दुर्दशा, मंत्र में डॉक्टर चड्ढा की खेल प्रिय, खेल प्रियता से सुजा, सुजान भक्ता के बेटे की मृत्यु आदि का इन्होंने सजीव चित्रण किया। यानी कि अपने ये उपन्यास बताए, कुछ टॉपिक्स बताए हैं जिनमें इन्होंने उस समय की जो स्थिति थी उसके बारे में बताया था। लेखक ने जनता का लेखक कहकर जनसाधारण के प्रति उनके लगाव को बताना चाहा है। तो इन सभी बातों को लेकर ही लेखक ने कहा है कि प्रेमचंद जी जो हैं वो जनता के लेखक हैं। ठीक है, तो I hope question number five भी आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं इस चैप्टर के सबसे लास्ट और इम्पॉर्टेंट प्रश्न की। अब इम्पॉर्टेंट प्रश्न क्या है इस चैप्टर का, देखिए। चैप्टर है, सॉरी चैप्टर नहीं, क्वेश्चन है, हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद का जो शब्द चित्र हमारे सामने इस चैप्टर के माध्यम से प्रस्तुत किया है, उससे प्रेमचंद की कौन कौन सी विशेषताएं निकल कर सामने आती हैं। तो देखिए आंसर क्या है। पहला है प्रेमचंद जी संघर्षशील लेखक थे। प्रेमचंद आजीवन संघर्ष करते रहे। आपको पता है उनकी जो आर्थिक स्थिति थी वो अच्छी नहीं थी, इसलिए उन्हें संघर्ष करना करते रहना पड़ा था। उन्होंने मार्ग में आने वाली चट्टानों को ठोकरें मारी, अगल बगल के रास्ते नहीं खोजे, यानी कि उन्होंने केवल एक ही रास्ता चुना, लेखक का, लेखनी का। ठीक है, इसके मार्ग में जितनी भी ठोकरें आई उन्होंने उस, उन सब ठोकरों को पार किया, किसी और दूसरे रास्ते पर नहीं चले। कोई भी किसी भी उन्होंने कई प्रकार के समझौते किए, लेकिन अपने लक्ष्य को नहीं छोड़ा। लेखक के शब्दों में तुम किसी सख्त चीज़ को ठोकर मारते रहे रहे हो, ठोकर मार मार कर अपना जूता फाड़ लिया। यानी कि लेखक हरिशंकर परसाई जी कहते हैं कि प्रेमचंद जी ने अपने अपना मन, अपना जो लक्ष्य है उसको पाने के लिए अपने जूते तक को घिस दिया था। ठीक है, तो ये ये था संघर्षशील लेखक के बारे में। ठीक है, बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है अपराजय व्यक्तित्व, यानी कि प्रेमचंद जी जो है वो एक अपराजय व्यक्तित्व वाले व्यक्ति थे। कैसे? प्रेमचंद का व्यक्तित्व अपराजय था। उन्होंने कष्ट सहकर भी कभी हार नहीं मानी। प्रेमचंद जी जो, जो थे उन्होंने बहुत सारे कष्ट सहे, फिर भी उन्होंने अपने लक्ष्य के प्रति हार नहीं मानी। यदि वे मनचाहा परिवर्तन नहीं कर पाए तो कम से कम कमजोरियों पर हंस हंसे तो सही, यानी कि वो समाज में परिवर्तन तो बहुत सारे करना चाहते थे लेकिन नहीं कर पाए। फिर भी उन्होंने कुछ परिवर्तन करने के साथ साथ उन्होंने इस ये जो समाज में कुरीतियाँ फैली थी उस पर कटाक्ष करते हुए अपने कथा और उपन्यासों को लिखा है और हंसने के साथ साथ उन्होंने व्यंग्य किया है। उन्होंने निराशा हताशा जीने की बजाय मुस्कान बनाए रखी। उनकी नज़रों में तीखा व्यंग और आत्मविश्वास था। लेखक के शब्दों में यह कैसा आदमी है जो खुद तो फटे जूते पहने फोटो खिंचा रहा है पर किसी पर हंस भी नहीं रहा। यानी कि खुद तो फोटो जो है वो फटे कपड़े पहनकर खिंचा रहा है लेकिन किसी पे हंस भी नहीं रहा, ये कैसा है? तो ये था अपराजय व्यक्तित्व का पॉइंट। दूसरा है सहजता। प्रेमचंद अंदर बाहर से एक थे, यानी कि वो अंदर से भी और बाहर से एक एक सच्चे इंसान थे। लेखक के शब्दों में इस आदमी की अलग अलग पोशाकें नहीं होंगी, इसमें पोशाक बदलने का गुण नहीं है। यानी कि लेखक कहते हैं कि इसकी कोई बहुत सारे इसके पास कपड़े नहीं होंगे, पोशाकें नहीं होंगी, इसका एक ही कपड़ा होगा, वो क्या है? सहजता। यानी कि यहाँ पे उसके व्यवहार की बात, उन प्रेमचंद जी के व्यवहार की बात कर रहे हैं हरिशंकर परसाई जी। ठीक है, पॉइंट फोर आता है कष्टग्रस्त जीवन। प्रेमचंद जी जीवन भर आर्थिक संकट से जूझते रहे हैं। उन्होंने गरीबी को सहज से स्वीकार किया है। वे बहुत सीधे साधे वस्त्र पहनते थे, उनके पास पहनने को ठीक से जूते भी नहीं थे, फिर भी वे हीनता से पीड़ित नहीं थे। उन्होंने फ़ोटो खिंचवाने में भी अपनी सहजता बनाए रखी, यानी कि उन्होंने बहुत कष्ट कष्ट भरा जीवन जिया है, लेकिन फिर भी कभी भी उन्होंने इसका दूसरों के सामने दुखड़ा नहीं रोया। ठीक है, तो ये था आपका लास्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न कि हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद के फटे जूते इस चैप्टर के माध्यम से प्रेमचंद की कौन कौन सी जो इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं वो इस चैप्टर के माध्यम से हमें बताने का कोशिश की है। तो आशा करता हूँ ये पॉइंट जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों आप आज का चैप्टर प्रेमचंद के फटे जूते। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी पता चल सके कि प्रेमचंद का जो चैप्टर वो बहुत ही आसान है। तो चलिए दोस्तों हम मिलेंगे अगली वीडियो में आपके अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।